Hey guys, welcome back to the channel. तो अभी बहुत ज़ोर से भूख लगी थी, इस वजह से मैं उठ गई हूँ। बिल्कुल भी बेड से उठने का मन नहीं था, मतलब सात बजे के बाद नींद तो नहीं आ रही थी, लेकिन बेड से उठने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। तो अभी फ्रेश हुई हूँ, ब्रश वगैरह किया है, मुंह पे ना घी से मसाज करनी पड़ती है मुझे, क्योंकि बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है। और आज मेरी आँख में भी मुझे अजीब सा फील हो रहा है, दर्द दर्द सा, शायद यहाँ पे वो मोटा मोटा फील हो रहा है, ये दाना निकलने वाला है शायद, देखो। तो अभी मैं किचन से व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि कुछ खाने का लेने आई हूँ, और अजय भी सो रहे हैं अभी और रीमा भी सो रही है अभी, तो उठे नहीं है दोनों, दस बज रहे हैं जबकि। तो अभी जाती हूँ, पहले उन्हें उठाती हूँ, फिर देखती हूँ वो क्या खाएंगे, उसके बाद काम वगैरह स्टार्ट करूँगी। आज रात को तो पता नहीं नींद ही नहीं आई, बहुत ही मुश्किल था मतलब रात को निकालना। <laughs> तो अभी यहाँ पे आ रही है बहुत ज़्यादा आवाज़ और रोशनी भी अजीब सी आ रही है, क्योंकि किचन में बहुत छोटी लाइट है, तो बाहर की रोशनी जो आ रही है ना वो वाली ही रोशनी आपको क्लियर दिखा पा रही है शायद। तो चलो चलती हूँ अंदर, थोड़ा सा रेडी होती हूँ, ठीक लगती हूँ, उसके बाद दोबारा आपसे मिलती हूँ। कुछ खाने का ढूंढती हूँ सबसे पहले तो। तो मैंने एक टोस्ट बना लिया है अपने लिए और अजय के लिए दो बना दिए हैं <laughs> और चाय बन रही है हमारी। तो गाइस बहुत तेज़ भूख लग रही है, अभी ये चाय टोस्ट खा लेंगे, उसके बाद नहा धो के बिल्कुल रेडी होके आपसे मिलूंगी और आज के टॉपिक के बारे में बात करेंगे। आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप लोगों को भी बहुत हेल्प मिलेगी उससे और मेरे को भी सजेशन देना। तो अभी पहले खा लेती हूँ, उसके बाद नहाने धोने के बाद सारा काम करने के बाद फिर आपसे मिलूंगी, थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, तो चलो खा लेते हैं पहले। तो गाइज़ अभी बज रहे हैं तीन। अजय का भी फ़ोन आया था, उन्होंने बोला कि उनको appointment मिल गई है। एक्चुअली मुझे आधार कार्ड में अपने अपडेशन करवानी थी, कुछ फ़ोटो की भी अपडेट, मतलब वो पहले बहुत पहले बना था ना जब मैं छोटी थी, तो अभी मैंने सोचा कि थोड़ा उसमें भी अपडेट करवा लेते हैं, फ़ोटो भी अपडेट करवानी है, फ़ोन नंबर अपडेट करवाना है, एड्रेस अपडेट करवाना है, मतलब कुछ कुछ चीज़ें थोड़ी सी अपडेट करवानी है आधार कार्ड में, तो बाद में दिक्कत ना आए, क्योंकि बाद में मैं कुछ महीने तक बाहर नहीं निकल पाऊँगी और बे, इस बे, बेबी का बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह में कोई भी दिक्कत ना आए, तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले appointment ले लेते हैं और जब तक वो प्रोसेस चालू होगा तब तक मेरा आधार कार्ड बन के आ जाए, तो इसलिए अजय को मिल गया appointment. तो अजय ने बोला रेडी हो जा, मैं आता हूँ, तेरा वहाँ आधार कार्ड का काम करवाता हूँ, उसके बाद चलेंगे शॉपिंग पे। हाफ डे में ही वो आ जाएंगे आज ऑफिस से वापस, तो फिर हम थोड़ा सा शॉपिंग करेंगे, देखते हैं क्या मिलता है क्या नहीं मिलता। तो मैं उसके बाद आपको लास्ट में, मतलब रात में बैठ के आराम से फ्री होके आपको लिस्ट वगैरह की अपडेट दूंगी कि क्या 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 मैंने लिखा हुआ है लिस्ट के लिए, तो और मेरे को क्या क्या मिल गया है। उसके बाद आप लोग मेरे को बताना कि मेरे को इसमें से क्या ऐड ऑन करना है, क्या कट कट करना है। तो अभी चलते हैं, अभी मैं रेडी हो गई हूँ, बस अजय का वेट कर रही हूँ, अजय आने वाले होंगे। उन्होंने मुझे टाइम दिया था कि इतने टाइम तक रेडी हो जाइयो।
तो अभी मैं रेडी बिल्कुल हो गई हूँ। फ़ोटो ही खींचनी है, मैं क्या ये हेयर स्टाइल और ये सब करूँ कि मेरे को बिल्कुल भी मतलब प्रेगनेंसी में सच में बिल्कुल भी <laughs> मन ही नहीं करता रेडी होने का। ऊपर से अब गर्मी भी स्टार्ट हो गई है तो और ज़्यादा दिक्कत होती है। तो चलो चलते हैं, अभी अजय का वेट करते हैं, रेडी हूँ बिल्कुल, बस स्टोल डालना है ऊपर, तो चलते हैं। उसके बाद जाएंगे थोड़ी सी शॉपिंग के लिए। अभी बेबी भी कूदना स्टार्ट कर दिया है, वीडियो ऑन होते ही कूदने लग जाता है ऐसा लगता है। तो चलो चलते हैं, अभी अजय का वेट कर लेती हूँ पहले, इतने मैं लॉक वगैरह लगाऊंगी, इतने वो आ जाएंगे। मैं आपको एक चीज़ तो बताना भूल ही गई कि आज मैंने लिपस्टिक क्यों लगाई है। लिपस्टिक इसलिए ही लगाई है क्योंकि आधार कार्ड में जो है ना फ़ोटो सामने ही खिंचती है, तो वो इतनी गंदी लगती है। मैं आपको अभी की, अभी जो अभी की रिसेंट वाली फ़ोटो है ना वो दिखा भी नहीं सकती, इतनी गंदी काली सी गंदी सी भद्दी सी आई हुई है। वो तो खैर शादी से बहुत पहले की है। तो अभी क्या कहते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा सा लिपस्टिक लगा ली कि मैं वहाँ जाके फ़ोटो खिंचा के हटा दूँगी वापस से, टिश्यू पेपर रख लिया है। तो मतलब मैं वापस से वो गंदी वाली फ़ोटो नहीं चाहती हूँ आधार कार्ड में, क्योंकि बहुत टाइम बाद फिर चेंज होती है, उसके लिए बहुत लंबा प्रोसेस होता है, इस वजह से लगा लिया। और कोई बात नहीं है, वैसे मैं अब नहीं लगाती हूँ। तो वहाँ जाके मैं फ़ोटो खींचने के बाद हटा दूँगी। <laughs> तो मैंने सोचा ये अपडेट दे देती हूँ, नहीं तो फिर से लोग कमेंट करेंगे कि दीदी आपने आज फिर से लिपस्टिक लगा ली। <laughs> तो गाइज़ हम शॉप ढूंढते ढूंढते पागल हो गए हैं। अभी मैं वेट कर रही हूँ यहाँ पे, रीमा लेने गई है वहाँ से मेरे लिए नटखट नटखट लेने गई है खाने के लिए। और अभी हम वेट कर, मतलब ढूंढते ढूंढते पागल हो गए हैं, हमें शॉप नहीं मिल रही, कहाँ की appointment ले ली ऐसी अजय ने, ये लेके आ गई है। तो अजय ने बोला कि तुम दोनों यहीं खड़े रहो और मैं ढूंढ के आता हूँ, उसके बाद तुम्हें लेके जाता हूँ। बहुत शोर है यहाँ पे, घर पे मिलते हैं। तो गाइस अभी आ चुके हैं घर, इतने धक्के खाए, इतने धक्के खाए, <laughs> सारा धूल मिट्टी ये सब। अभी मैं तो मुंह धो के यहाँ पे सर पे पानी लगा के थोड़ा सा आई हूँ, क्योंकि मैं अभी तो नहाने नहीं वाली, सुबह ही नहाऊंगी। आप नहाओगे? बहुत पूरा मिट्टी मिट्टी धूल धूल, क्योंकि काफ़ी धक्के खाने पड़े, धूल मिट्टी में घूमना पड़ा। आजकल पता नहीं सड़कें इतनी ज़्यादा खुदी हुई हैं कि सारी धू-, धूल ऐसा लग रहा है हम अपने ऊपर ही पाउडर ले रहे हैं। <laughs> और हम थोड़ा सा सामान भी लेके आए और फाइनली हमने डिसाइड किया कि अब हम ढूंढने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सामान ऑनलाइन ऑर्डर कर देंगे अब, ठीक है। ऑनलाइन अब हम जो भी नहीं मिला हमें वो हम सब ऑनलाइन ऑर्डर कर देंगे अब, क्योंकि अब बहुत टाइम वेस्ट हो चुका है ऐसे ही घूम घूम के घूम घूम के। तो अब हम ऑनलाइन ऑर्डर करके बैग वगैरह पैक करने की ट्राई करेंगे और आप लोगों को भी बताएंगे लिस्ट के बारे में आज। Welcome back to another day. आप लोग भी सोचोगे अनदर डे कहाँ से आ जाता है। तो कल क्या हुआ ना, हम वो आधार कार्ड वगैरह का काम करा के आए, उसके बाद इतना ज़्यादा थक गए कि मेरे को आराम करना पड़ा। उसके नेक्स्ट डे, अ, बहुत ज़्यादा तबीयत वगैरह ख़राब थी, तो मैं ना व्लॉग डाल पाई ना वीडियो शूट कर पाई। तो मैंने सोचा चलो आज थोड़ा ठीक लग रहा है तो मैं वीडियो शूट कर लेती हूँ कि मैंने क्या-क्या लिस्ट बनाई है अपनी वो बेबी के सामान की। तो मैंने वो सोचा कि मैं ये आपको दिखाती हूँ। मैंने पूरा ये पेपर तैयार कर लिया है, मैं आपको बोल बोल के बताने वाली हूँ क्योंकि इसमें दिखने नहीं वाला है।
क्या?
बता रहा हूँ मैंने किया है।
<laughs> इन्होंने लिखा है, बताया तो मैंने ही है।
इसमें से आधे से ज़्यादा चीज़ें तो मेरे को भी पता थी ना।
हाँ तो अच्छे पापा होने की निशानी हो सकती है ये। <laughs> तो वही है कि हमने लिस्ट तो तैयार कर ली है, लेकिन अभी हमें डॉक्टर ने लिस्ट नहीं दी है कि हमें हॉस्पिटल में क्या क्या लेके जाना है, क्योंकि अभी नाइन मंथ लगा ही है मतलब लगेगा अभी। तो इस वजह से हमने सोचा कि जो हमने लिस्ट बनाई है वो हम आपको बता देते हैं, ताकि इसमें से जो भी कम हो या ज़्यादा हो वो आप हमें गाइड करना, जिसको भी एक्सपीरियंस है वो गाइड कर देना कि हम इसमें क्या ऐड करें या फिर क्या कट करें। तो करें स्टार्ट।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो हाँ, इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि हमने बेबी के लिए क्या क्या आ, मतलब लिख लिया है, और मतलब जो हमें समझ में आया अपने उसके नॉलेज के हिसाब से वो वो हमने लिख लिया है। बाकी आप लोग बता देना कि इसमें क्या कम है। तो हमने सबसे पहली चीज़ तो मेन चीज़ जो होती है डायपर लिखा है, वो भी टेप वाला, पैंट वाला नहीं लिखा। टेप वाला मैंने सुना है कि ज़्यादा बेटर रहता है न्यू बॉर्न के लिए, क्योंकि ज़्यादा हिलना डुलना मतलब बच्चे को पसंद नहीं होता, और सोएगा बच्चा तो फिर उसको परेशानी भी नहीं होगी चेंज करने में। और बेबी वाइप्स, मतलब ये दोनों चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो सारी इंपॉर्टेंट लग रही है मुझे, लेकिन ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
वाटर बेस,
हाँ वाटर बेस, लेकिन पता नहीं यार अब हर कोई, हाँ अल्कोहल फ्री लेना, लेकिन वो वाटर बेस्ड नहीं है जो हमने लिया।
अल्कोहल फ्री ना, कोई बात नहीं, अल्कोहल फ्री मतलब मेरा था।
<laughs> हाँ अल्कोहल फ्री, पैराबिन फ्री, ये सब वो तो होना ही चाहिए उसमें, वो आप चेक करना ज़रूर लेने से पहले। और सैनिटाइज़र तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि आपको अपने बैग में रखना है।
ढक्कन वाला बेबी वाइप्स ताकि सूखे ना।
हाँ वो तो हम दिखाएंगे जब बताएंगे ना इनको सारी चीज़ें डिटेल में बताएंगे एक बार। अभी तो हम ये बता रहे हैं कि हम क्या क्या लें। हाँ मतलब इनका कहने का मतलब ये है कि उसके ऊपर वो लिड होनी चाहिए ताकि वो ड्राई ना पड़ जाए ना पैकेट, इस वजह से। और सैनिटाइज़र तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जो हमें बैग में रखना ही है, एक हमें वहाँ हॉस्पिटल रूम के लिए और एक जो हमारे साथ बंदा रहेगा उसके पास भी रहना चाहिए।
ये बच्चे के लिए नहीं है।
हाँ मतलब ये बच्चे के लिए नहीं है, ये एसेंशियल चीज़ हो गई ना। तो ये एक टिश्यू पेपर भी रहना ही चाहिए, नॉर्मल टिश्यू, ड्राई टिश्यू जो होता है वो मतलब किस लिए होगा ये नहीं समझ में आ रहा मुझे, लेकिन हाँ मेरे को लगा कि रहना चाहिए तो ठीक है रख लेंगे। मतलब अगर मुझे मेरा ही फेस पोंछना है या फिर खाना मैं खा रही हूँ कुछ तो मेरे को हाथ पोंछने हैं, बाथरूम जाने का मन नहीं है तो फिर अपना पोंछने के लिए रख लेंगे। और एक फीडिंग बॉटल, तो फीडिंग बॉटल का वैसे स्टार्टिंग में कोई काम नहीं है, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि अगर उस वक्त ज़रूरत पड़ी तो एकदम से कौन कहाँ ढूंढेगा, तो इस वजह से मैंने ये भी लिख लिया है। बाकी जो हॉस्पिटल से लिस्ट मिलेगी उसमें हम देखेंगे कि इसमें से क्या क्या हमें हटाना है या क्या क्या रखना है, क्योंकि वो बताएंगे ना हमें क्या क्या लेकर आना है।
और एक ड्राई शीट तो ले ही लेना, वो तो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ हो गई है। और टॉवल भी ज़रूरी है। इसमें से एक दो सामान तो मैं लेकर भी आ गई हूँ। <laughs> तो वो मैं आपको सब सामान ना, अब मैंने देखो दो तीन जोड़ी कपड़े तो दिखाई दिया आपको कि मैं क्या क्या लेके आई हूँ। बाकी जो भी सामान है ना हमारा, वो मैं बैग जब बनाऊँगी ना, वो क्लियर मतलब उसी में, उसी वीडियो में दिखा दूँगी। क्योंकि ऐसे एक एक सामान दिखाना, एक एक सामान दिखाना, फिर आपको ढूँढने में कितनी कौन कौन सी वीडियो खोल खोल के देखें तो आप लोगों को दिक्कत हो जाएगी। तो हम बैग जब प्रिपेयर करेंगे ना, तब पूरा दिखाएँगे।
अभी थोड़ा टाइम लगेगा अभी डिलीवर होने में।
हाँ कुछ कुछ सामान ऐसा भी है जो हमने ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया है, उसको भी आने में थोड़ा टाइम लगेगा। और जो हमें ऐसा लगता था ना कि हमें खुद मतलब टच करके देखनी है, जैसे टॉवल हो गया, टच करके देखना है, एक दो कपड़े हो गए, टच करके देखना है, जो हमें फ़र्स्ट टाइम पहनाने हैं, वो हमने ऑर्डर कर मतलब खुद जाके मार्केट से लेकर आ गए हैं हम, वो तो हम ले आए हैं। कुछ कुछ सामान ऐसा है जो हमने ऑनलाइन ऑर्डर किया है। तो स्किन केयर में मैंने लिखा है एक लोशन, क्रीम और हेयर ऑयल, मतलब इन सब चीज़ों की स्टार्टिंग में मेरे हिसाब से ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
हेयर ऑयल अलग से होता है कि बॉडी के लिए प्रॉपर है?
नहीं नहीं, कोकोनट ऑयल तो हम बॉडी और हेयर पे भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर हम जॉनसन्स का लेंगे तो हेयर ऑयल वो अलग होगा और मसाज ऑयल अलग होगा, अगर हम जॉनसन्स का लेंगे तो। तो ये मतलब स्किन केयर में मैंने ना ब्रैकेट में लिख लिया है लोशन, क्रीम, ऑयल, मॉइस्चराइजर, इसमें से जो जो भी लगेगा वो मैं बैग में रख लूंगी। कोकोनट ऑयल तो मुझे रखना ही रखना है। वैसे मतलब वहाँ हॉस्पिटल में कोई मसाज वगैरह नहीं करने वाला है, लेकिन डायपर के अंदर अगर आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो। और मुझे भी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस की प्रॉब्लम है तो वो मुझे भी यूज़ में आ जाएगा कोकोनट ऑयल। और सोप और शैम्पू, शैम्पू को तो मेरे को लगता नहीं कि हॉस्पिटल वाले मांगेंगे स्टार्टिंग में, लेकिन हाँ सोप तो बोल सकते हैं वो कि सोप लेके आना।
मेरे हिसाब से तो कुछ भी नहीं मांगेंगे।
नहीं नहीं बोलते हैं वो,
शायद वो स्पंज से साफ़ करते हो शायद।
नहीं नहीं बोलते हैं मेरे हिसाब से तो, मैंने काफ़ी वीडियोस देखी है ना, तो बाकी देखते हैं वो क्या बोलते हैं। मैंने अपने हिसाब से लिख लिया है, क्योंकि देखो अगर ये hospitalbag में नहीं भी डालना पड़ा ना तो बाद में तो काम आएगा ही हमको। चार दिन मतलब दो दिन रुकेंगे हम हॉस्पिटल में या एक दिन रुकेंगे, उसके आने के बाद तो हमें काम आएगा ही आएगा।
हाँ हाँ।
तो इसलिए मैंने लिख लिया है कि हमें एक महीने दो महीने के अंदर अंदर जो सामान चाहिए ना, क्योंकि मैं तो बाहर जा नहीं सकती हूँ और ऑनलाइन हम वही फ़ोन में इतना ज़्यादा उस फोर्टी डेज में हम लग नहीं सकते हैं, क्योंकि आंखों पे भी जोर पड़ता है। और ये मतलब घर का संभाले बाहर का संभाले क्या क्या संभालेंगे, तो हमने इसलिए लिख लिया है ये सब कि जो जो hospitalbag में रहेगा उसके अलावा भी हम सब चीज़ रख लेते हैं। तो वही सो, सोप और शैम्पू हो गया, और एक बेबी पाउडर जो आता है वो भी, मतलब मेरे को लगता नहीं वो लगाने की जरूरत पड़ेगी, पर
लगाने की ज़रूरत इसलिए पड़ती है, वो स्किन फोल्ड में पसीना आता है ना।
फोल्ड, हाँ हाँ, पर स्टार्टिंग में थोड़ी जरूरत पड़ेगी उसकी, इतनी गर्मी थोड़ी है अभी।
वो तो डॉक्टर बताएगी ना।
हाँ तो वो तो हम जाएँगे ही।
डॉक्टर बताइए बोले।
और देखो कपड़ों में तो हमने रखा लिख लिया है, सॉक्स रख लिया है, कैप लिख लिया है, एक थर्मल लिख लिया है, मतलब अंदर का सिर्फ़ इनर होना चाहिए, वो भी बटन वाला, है ना, जो सामने से खुल जाए, ऊपर से ना डले। सिर्फ़ एक ही लिखा है क्योंकि देखो अप्रैल का महीना है तो वो गर्मी तो थोड़ी स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन बच्चे के लिए जब वो पैदा होगा तो उसको एकदम से वो ठंड लगेगी ना,
तो डॉक्टर कहेंगे तो पहना देंगे, नहीं तो रख लेंगे।
तो पहना देंगे, नहीं तो नहीं। ले हाँ नहीं तो नहीं पहनाएँगे, लेकिन रख ज़रूर लेंगे बैग में ये वाला, है ना, एक ही रखेंगे वो अंदर के लिए, ताकि स्किन को मतलब टच करने वाला जो है ना बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। और कपड़े तो हम दो तीन जोड़ी रख लेंगे, जितने भी डॉक्टर बोलेंगे कि दो जोड़ी लाने हैं, तीन जोड़ी लाने हैं, वो रख लेंगे हम। और नैपी में हम अभी मैं दो तीन दिन में जाऊँगी मम्मी के पास, तो वही कट करके बना देंगी मम्मी। तो वो वो कपड़े वाली, वो कपड़े वाली लंगोटी, हाँ तो वो लंगोटी वंगोटी बना देगी मम्मी, तो वो रख लेंगे पाँच सात जो भी मतलब जितनी भी चाहिएगी वो तो मम्मी गाइड कर देगी।
नैपी किसको बोलते हैं? रुमाल को बोलते हैं कि लंगोट को बोलते हैं? तो नैपी नैपकिन एक ही बात होती है।
नैपकिन अलग होता है, नैपकिन मुँह पोछना ये सब, नैपी अलग होती है।
और नैपी अच्छा। मेरे को लगा नैपकिन को शॉर्ट फॉर्म में प्यार से नैपी बुलाते हैं।
<laughs> नूब है ना अभी। तो नैपी हो गया, मतलब पाँच सात जो भी जितना भी मम्मी बोलेगी, मम्मी के उस एक्सपीरियंस के हिसाब से उतना रख लेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में तो हम डायपर यूज करने वाले हैं इस वजह से। और हॉस्पिटल में तो मेनली प्रेफर यही करते हैं कि डायपर ही यूज करें, थोड़ी देर के लिए छोड़ दे तो उस वक्त नैपी पहना सकते हैं। और ब्लैंकेट रख लेंगे, एक कॉटन का सोच रही हूँ मैं रखने की, और एक वॉर्म, थोड़ा सा वॉर्म मतलब लाइट वॉर्म जो होता है वो रख लेंगे, ताकि ज़्यादा गर्मी हो तो कॉटन वाला पहना दो, मतलब डबल करके। और अगर डॉक्टर ये बोले कि नहीं नहीं न्यू बॉर्न बेबी को ठंड लगती है तो वॉर्म वाला डाल दो। पर मुझे ऐसा लगता है ना कि चाहे यार कितना ही बच्चा पैदा हो रहा है, लेकिन गर्मी तो गर्मी है, गर्मी तो लगेगी ना। ऊपर से तुम थर्मल भी पहना रहे हो, कपड़े भी पहना रहे हो, कैप, सॉक्स, बस वॉर्म वो वाला भी उड़ा दो।
ये हमारी सोच है, बाकी डॉक्टर जो कहेगी वो।
वही करेंगे हाँ, हम रख सामान सब लेंगे।
जैसे जैसे मान कि हम किसी उस पे जाते हैं, ट्रिप पे जाते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि जो हम लेके जाते हैं सब कुछ इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन रख के तो सब जाते हैं।
हम्म हाँ बिल्कुल। तो ये हमारा एक ट्रिप ही मान लो।
हाँ हाँ हॉस्पिटल ट्रिप।
हाँ ले हम ले मतलब वही है कि लेके तो सब जाएँगे अपने हिसाब से, मतलब डॉक्टर जो बोलेगी उससे भी एक्स्ट्रा ही एक दो चीजें ले जाएँगे, बैग में नीचे को रख देंगे, जरूरत पड़ी तो निकाल लो, नहीं जरूरत पड़ी तो रहने दो। वैसे भी हॉस्पिटल का थोड़ा थोड़ा माहौल ऐसा होता है कि ठंडा ठंडा होता है, तो इस वजह से क्या पता जरूरत पड़ भी जाए। और मैं सोच रही हूँ मैं अपने लिए भी एक वार्म मतलब ब्लैंकेट थोड़ा सा रख लूँ।
शॉल वगैरह जाएगा ही जाएगा।
नहीं शॉल वॉल तो रखूँगी, ब्लैंकेट भी रख लूँ, क्योंकि मुझे तो वैसे भी आदत है ना उड़ने की, इस वजह से। और हाँ मिल्क पाउडर, मतलब डॉक्टर ये मैं, मेरी एक फ्रेंड से बात हुई थी, मतलब इनके जो फ्रेंड हैं उनकी वाइफ से बात हुई थी, उन्होंने सजेस्ट किया था कि मिल्क पाउडर ज़रूर रख लेना, बेशक क्या कहते हैं अगर बच्चा पैदा हो रहा है, बेशक तुम्हें नहीं देना, लेकिन फिर भी बैग में तुम्हारे होना चाहिए, क्योंकि ऐसा होता है कि पैदा होते ही क्या पता मतलब ब्रेस्ट फ़ीड ना कर पाए बच्चा या फिर मदर ना करा पाए तो मिल्क पाउडर ज़रूरी होता है। तो ये इन्फामिल कंपनी का उन्होंने स्टेज वन का बोला था रखने को तो वो हमने लिख लिया है अभी, बाकी हम डॉक्टर से भी एक बार कंसल्ट कर लेंगे, है ना? वैसे मैंने इनको बोला था कि अभी क्या ज़रूरत है लेने की, हम हॉस्पिटल से भी ले सकते हैं, वहाँ पे भी तो वो होती है ना केमिस्ट शॉप पर, इन्होंने बोला पता नहीं उस वक्त मिले ना मिले तो इसलिए।
ये वाला मिलना थोड़ा सा वो है, बाकी वो जो चल रहा है कौन सा बताई थी?
नैन प्रो बोल रही थी मैं।
हाँ तो वो वाला मिल जाता है, ये वाला मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता
तो ये ये मतलब उन्होंने स्पेशली सजेस्ट किया था जो इनकी फ्रेंड की वाइफ है, क्योंकि उनकी भी अभी बेबी हुई है, थोड़े तीन चार महीने हुए होंगे। अभी तीन चार महीने पहले ही उनका भी बच्चा हुआ है ना तो उनको एक्सपीरियंस है तो इसलिए हमने सोचा कि हाँ उनकी बात हमें माननी भी चाहिए और वो खुद भी डॉक्टर हैं तो इस वजह से। और हमने ग्रूमिंग किट लेने का डिसाइड किया है, जिसमें वही नेल कटर क्लिपर होता है, बच्चे की नोज़ में से निकालने का होता है, पता नहीं क्या क्या होता है मतलब मैंने देखा नहीं है अभी।
ये मैं पहले सोचता भी था, मैंने कहा यार बच्चे की नाक तो बहुत पतली सी होती है, फिर उसमें से उंगली कैसे जाती है?
क्या? उंगली नहीं, वो क्लिपर, वो ना सिलिकॉन टाइप का होता है, मैंने सुना है।
हाँ हाँ।
तो उसमें से जैसे नाक क्लीन करनी है तो मैं तो ऐसे कर सकते हो, कान वगैरह के लिए भी होता होगा शायद कुछ ना कुछ। तो वो हमें वो जो आता है पैकेट, वो फ़र्स्ट क्राई वगैरह अमेज़न पे सब पे मिल जाता है तो वो लेके रख लेंगे एक। और मतलब बैग में नहीं रखेंगे, उसमें तो वहाँ तो डॉक्टर ही जो भी करेगा वो दो दिन में तो क्योंकि क्या ही होगा, घर के लिए बोल रही हूँ मैं।
हम्म।
और बच्चे का पिलो मुझे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये आप लोग बताना मतलब एक बार मैंने मतलब मैंने पहले सोचा था लेंगे, प्लम बनी का मैंने सुना था, राई वाला पिलो बहुत अच्छा है, फाइव हंड्रेड रुपीज का देखा था मैंने एक मतलब एक छोटा सा था वो पिलो, तो वो मैंने सो, सोचा था कि मैं लूँगी, पर मुझे अभी समझ नहीं आ रहा कि मुझे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो मेरे को मतलब एडजस्ट करके रखना पड़ता है वो हमेशा, क्योंकि वो राई का है ना, इधर करोगे इधर चली जाएगी, उधर करोगे इधर चली जाएगी।
मैं कह रहा हूँ लेना चाहिए। हाँ ऑब्वियसली। हाँ हाँ तो उसको रख के वो एक
हाँ स्पेस उस पर अच्छे से वो करना पड़ता है, उसके बाद बच्चे को लिटाते हैं।
बीच में ऐसे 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 करके बच्चा खुद कर लेता है।
नहीं नहीं, फैला दो, ऐसे ऐसे करके फैला दो पहले राई अच्छे से, बच्चे का सर जाएगा तो वो अपने आप एडजस्ट हो जाएगा।
हम्म। हम्म। ठीक है।
तो ये बात है। बाकी आप लोग बताना कि उससे कोई फायदा होता भी है या सिर्फ मिथ होता है, ये मुझे इसलिए समझ नहीं आया। बाकी मेरी मम्मी तो बोल रही थी कि खुद भी बना सकते हैं हम, पर मैंने सोचा कौन अब भसड़ पाले, एक महीना तो रह गया और भी बहुत सारी चीजें हैं, मेरी इतनी सारी वीडियोस मुझे शूट करनी है, सबने बोला हुआ एक्सरसाइज की करो, ये करो वो करो, तो मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं बना सकूँ। तो आप बताना, उसके बाद ही मैं वो ऑर्डर करूंगी, अभी मैंने ऑर्डर नहीं किया क्योंकि दो दिन में तो जरूरत नहीं पड़ेगी एटलीस्ट, ठीक है, तो उसको तो हम बाद में ऑर्डर कर सकते हैं। और मस्कीटो नेट ज़रूरी है, वो हॉस्पिटल के लिए भी ज़रूरी है वो तो, क्योंकि हमें नहीं पता हॉस्पिटल में मच्छर हुए तो ऑल आउट तो मतलब अच्छी नहीं रहेगी ना उस वक्त, स्मेल ज़्यादा आएगी,
हाँ। हम्म। वैसे तो वहाँ मिलेगा सब कुछ जुगाड़, वो मेरे को लग रहा है।
मेरे मेरे को नहीं लगता।
बाकी देख लेंगे।
देख लेंगे अब,
अरे हॉस्पिटल में मच्छर होने लगे, चल लिया काम यार।
पता नहीं
हाँ मान लेते हैं ऐसा, पर लेके रख लेंगे।
वैसा वाला ले लेंगे ना, वो जो छतरी टाइप का होता है वो अपने बैग में एक साइड में रख लेंगे, अगर वो जरूरत पड़ी तो ठीक है डाल दिया, नहीं तो रहने देंगे, है ना, जो खुद ही फोल्ड हो जाता है, छोटे से एरिया में आ जाएगा।
हम्म हम्म।
और हाँ एक
कहेंगे, अरे ऐसे कैसे ही हॉस्पिटल में जा रहे हो तुम?
<laughs> हमने अभी देखा नहीं है इसलिए हमें पता नहीं है ना, अभी हम जाके देख के आएंगे जो हमारी डॉक्टर सजेस्ट करेगी, उसके बाद हमें सब चीज समझ में आएगी, अभी हम देख कर भी नहीं आए हैं उसको। और हाँ लास्ट चीज ये थी कि बाथिंग के लिए उसको मतलब टब लेना चाहिए कि नहीं?
मैं कह रहा हूँ लेना चाहिए, तब नहीं, वो बादिंग सीट सीट नहीं होती, वैसे
सीट वो तो ठीक है, लेकिन उसका टब भी तो होना चाहिए फिर।
वो तो कोई सा भी टब चल जाता है।
अच्छा ऐसा कह रहे हो आप, मुझे लगा प्रॉपर वो कह रहे हो टब।
हाँ। ना ना, टब तो बतेरे हैं अपने घर उस
पता है क्या है, मैं बताती हूँ उनको। पता है क्या है, हमारा बाथरूम बहुत छोटा है तो वहां पे ना स्पेस नहीं है कि मैं उसको बैठ के बच्चे को नहला पाऊँ।
अरे बाथरूम में वैसे भी नहीं नहलाते, कमरे में नहलाते हैं।
हाँ क्योंकि हाँ वो तो मेरे को पता है, उसी में हाँ टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए ऐसा मैंने सुना है कि बाथरूम मतलब रूम से बाहर नहीं जाना होता, उसी में ही रूम में ही टब रख के बच्चे को नहलाओ।
जिस कमरे में बच्चा है, उससे बाहर नहीं निकलता वो।
मतलब पहले मैंने देखा है ऐसा अपने घर में भी ऐसा ही होता है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं टब लूं या ना लूं। एक टब मेरे पास वैसे स्टील का है बहुत बड़ा, मेरी नानी ने मुझे मेरी शादी में दिया था, तो मैं सोच रही हूँ, हाँ वो जो इसके अंदर रखा है बहुत बड़ा टब है वो, स्टील का है पर वो, तो मैं सोच रही हूँ कि ये जो बोल रहे हैं बाथिंग सीट के लिए, तो वो सीट सीट ले लूं क्या फिर मैं?
है? अच्छा। और ऐसे ही तो करते हैं।
बस मुझे ना एक कंफ्यूजन रहती है कि उस पर पानी डालो तो वो बच्चा बच्चा मतलब उसके पैर में गंदा पानी नहीं लगेगा क्या?
क्यों लगेगा?
पानी डालते जाओ डालते जाओ, पानी ऊपर नहीं आएगा?
इतना नहीं डालना होता जितना हम नहाते हैं।
हाँ वो तो मुझे पता है। <laughs> थोड़ा थोड़ा डालना होता है तो मतलब थोड़ा सा दिमाग में कंफ्यूजन है।
कुछ नहीं पता तेरे को। हाँ। तीन डब्बे में बच्चा पूरा नहा लेता है।
<laughs> तो ये तो आप लोग बताना कुछ कुछ चीजों में जिनमें कंफ्यूजन है मुझे, ये आप लोग बता देना मुझे।
हाँ।
आ, बाकी देखते हैं क्या होता है। और इसमें से क्या क्या मुझे मतलब मेरे को मेरे हिसाब से तो मुझे ये लगता है कि इसमें से कट करने का तो कुछ भी नहीं है। ज्यादा से ज्यादा क्रीम और लोशन आप बोल सकते हो कि ये हटा दो, मॉइस्चराइजर रख लो, ये सब बोल सकते हो।
कट करने का अरे लेके तो रखना ही है।
हाँ लेके तो हम रख लेंगे। और हमने और
हाँ पैक करने की लिस्ट डॉक्टर दे देगी।
हाँ hospitalbag की जो पैक करने की लिस्ट है वो जब डॉक्टर देगी तभी हम बैग पैक कर पाएंगे।
हम सिर्फ़ ये कोशिश कर रहे हैं कि जब डॉक्टर लिस्ट दे तो वो सामान ऑलरेडी घर में हो, बाहर से ना लाना पड़े बस।
रेडी हो, हाँ हाँ रेडी हो सब, क्योंकि अब वो ये है कि नाइन मंथ लग जाएगा तो इन्होंने भी बोला है कि ज्यादा बाहर नहीं निकलना अब, क्योंकि एक तो होली वाला टाइम चल रहा है ये, तो होली पे ज्यादा वैसे भी ठीक नहीं होता निकलना, बलून मारते हैं लोग, पानी फेंकते हैं ऊपर से।
हाँ। मैंने कहा है मैक्सिमम तीन दिन और बचे हैं बाहर निकलने के बाद।
<laughs> तीन चार दिन तक ही निकल सकते हैं।
बस। उसके बाद आसपास में घुमा लूँगा, वॉक करवा लूँगा, थोड़ा बहुत।
हाँ वॉक करने के लिए बस, लेकिन ये शॉपिंग वॉपिंग नहीं।
हाँ ना शॉपिंग, ना स्कूटी, ना किसी के घर जाना, ना कुछ कुछ भी नहीं।
हम्म।
छत पे जा, धूप में बैठ, या घूम फिर ले, शाम को मैं आऊँगा मेरे साथ चल ले, पैदल पैदल, और उसके बाद वापस, और फिर उसके बाद वो जो थोड़ी बहुत एक्सरसाइज होती है वो घर पे ही कर लो।
तो अब आप ये मान लो तीन दिन के बाद मैं तीन महीने तक घर में पैक होने वाली हूँ। <laughs> दो महीने बाद में।
एक महीना ये, एक महीना वो, हाँ मान ले सवा सवा दो ढाई महीना, सवा दो ढाई महीना।
ऑलमोस्ट तीन महीना। हाँ। देखो बाकी क्या होता है, ठीक है जो भी है। तो आप लोग ये मेरे को सजेस्ट करना सबसे पहली बात कि इसमें और क्या मुझे ऐड ऑन करना है है ना।
हाँ।
और हाँ, मुझे तीन महीने तक के लिए, मतलब जैसे ज़ीरो टू थ्री मंथ, तीन महीने का जब तक बच्चा हो जाएगा तब तक मुझे कितने जोड़ी कपड़े रखने चाहिए उसके लिए। मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मैं दस जोड़ी रखूं, बीस जोड़ी रखूं।
बहुत चाहिए भाई, बहुत चाहिए।
हाँ, मुझे यही समझ नहीं आ रहा कि मैं कितने जोड़ी कपड़े मतलब रखूं कि मुझे वापस से टेंशन ना हो कि अब मुझे बाहर जाना है या ऑनलाइन। ऑनलाइन तो कभी भी कर सकते हैं ना वैसे हम, ऑनलाइन की टेंशन नहीं है।
हाँ हाँ।
और बाहर फिर क्यों ही जाएंगे, फिर ये ये क्यों बताएंगे।
बाहर नहीं बाहर नहीं जाना, ऑनलाइन ही आएगा।
<laughs> हाँ,
लेकिन बस ये है कि आ,
कितने अवेलेबल होने चाहिए।
सुखाने के लिए रस्सियां छोटी पड़ जाती हैं।
<laughs> हाँ, वो तो छोटा बच्चा है, बार बार चेंज होते हैं उसके कपड़े।
हाँ, और ऊपर से ज्यादा नीचे की चीजें आती हैं।
हाँ, पर देखो हमने डायपर हो गया और नैपी हमने सोचा, मतलब मैं मैंने और मम्मी ने डिसाइड किया कि दस छोटी बनाएंगे और दस थोड़ी सी बड़ी बनाएंगे, तो ये काफी रहेगा दस दस बनाना कि नहीं रहेगा, ये भी बताना।
मेरे हिसाब से तो बहुत रहेगा।
मुझे भी, मैंने तो मम्मी को बोला मम्मी बीस, मैंने मम्मी को बोला मम्मी बीस तीस बना लेंगे, मम्मी बोली बहुत ज्यादा है ये तो कम बना।
बीस तो बहुत है,
फिर मैं कम बोल रही हूँ कि मम्मी नहीं हम डायपर यूज करेंगे, मम्मी बोल रही है इतनी भी कम नहीं। <laughs> तो मतलब सबकी मम्मियों सबकी मम्मियों का यही कहना होगा कि डायपर नहीं यूज करना।
बीस बहुत है, बीस बहुत है।
मेरी मम्मी ऐसी ही कह रही है कि डायपर तो जब यूज करते हैं ना, जब कहीं जाते हैं या रात में या फिर किसी को बच्चे को देते हैं गोदी में।
ये ये तो है, जैसे मान ले कि भाई तुम खुद सो रहे हो, ठीक है, एक तो तब जरूर पहनाना है।
हाँ,
और हाँ, मतलब कि उसका मेन पर्पज ये किसी भी हाल में बच्चा गीला ना रहे बस।
ताकि बच्चा गीला ना रहे ना। हम्म,
और बाकी जब तुम खुद जाग रहे हो, जब बच्चे पे तुम्हारा पूरा फोकस है, उस टाइम पे तुम उसको वो पहना दो।
खुला छोड़ सकते हो, हाँ डायपर फ्री जो बोलते हैं, डायपर फ्री टाइम दे सकते हो।
हाँ,
बाकी एक्सपीरियंस बताएगा धीरे धीरे कि क्या करना है क्या नहीं। और मैंने डायपर का भी एक पैकेट ले लिया है, मतलब लिया तो मैंने क्या है, मैं सामान कुछ और लेने गई थी तो मैं डायपर का पैकेट भूल गई। मैंने रिया रीमा से बोला तुम लेके आना, वो कोई भी उठा लाए। <laughs> तो कोई नहीं, वो भी यूज कर लेंगे, पर देखेंगे कैसा है कैसा नहीं, ये हमें नहीं पता। तो अब देखते हैं। ये लिस्ट मेरी मतलब प्रॉपर है कि नहीं है ये बताना, इसमें क्या ऐड ऑन करना है ये बताना। अभी ये बैग पैक के लिए नहीं है, और किस किस ब्रांड का मैं क्या क्या ले रही हूँ ये भी मैं बाद में ही बताऊंगी जब मैं बैग पैक करूंगी। अभी मेरे को क्योंकि खुद ही नहीं पता मैं क्या क्या लेने वाली हूँ। ज़्यादातर जो जो थोड़ी बहुत चीज़ें ले ली हैं उनका मुझे पता है। और हाँ, और ये भी बताना कि ड्राई शीट मुझे हॉस्पिटल के लिए दो रखनी चाहिए या एक ही काफ़ी है।
वैसे तो शायद दो रखनी चाहिए। और वो गुदड़ी वाला जो होता है, कपड़े वाला जो बनाते हैं बच्चे के नीचे के लिए, वो तो मैं दो रख लूंगी, ठीक है कि नहीं?
क्यों?
नहीं रखना चाहिए दो?
ड्राई शीट गुदड़ी के ऊपर रखते हैं ना?
नहीं, जरूरी नहीं है। ड्राई शीट के ऊपर बच्चे को ऐसे ही रख देते हैं।
रखते नहीं है, लटाते हैं बच्चे को। सामान थोड़ी ना है, हद कर रही है यार।
हाँ मतलब, हाँ मतलब वही, जैसे कि
मतलब ये है कि अगर हमें ड्राई शीट और गुदड़ी यूज करनी है तो गुदड़ी के ऊपर ड्राई शीट रखते हैं ना, तो क्या नीचे रखेगी?
जरूरी नहीं है अलग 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 यूज करो उन्हें।
अगर हमें एक साथ यूज करनी है,
हाँ तो ड्राई शीट नीचे रख दो, गुदड़ी ऊपर रख लो।
ऐसे करते हैं,
हाँ मतलब गुदड़ी लेने की जरूरत ही नहीं है फिर ड्राई शीट है तो, क्योंकि ड्राई शीट ये जो मैट्रेस प्रोटेक्टर है हमने क्या
गुदड़ी के ऊपर नहीं रखते। तो फिर तो अभी इतनी लंबी लंबी बातें क्यों मार रही थी फिर कि दो गुदड़ी लूंगी, ये लूंगी, वो लूंगी।
मतलब मैं इसलिए कह रही हूँ, जैसे कभी मम्मी ने उठा लिया, मम्मी रूम में है तो मम्मी ने उठा लिया या आपने उठा लिया या फिर हाँ
तो गुदड़ी चाहिए ना उस टाइम पे, तो यही तो पूछ रहा हूं मैं कि गुदड़ी नीचे और ड्राई शीट ऊपर रखते हैं ना।
तो ड्राई शीट की जरूरत ही क्या है? ड्राई शीट तो पलंग पे बिछा लेंगे बस।
ये पागल हो गई है भाई, ठीक है।
बच्चे ने डायपर पहना होगा तो बच्चे ने डायपर पहना होगा तो बस वो गुदड़ी को ऐसे रखने के लिए चाहिए कि हाँ ठीक है
अच्छा।
<laughs> कि हाँ मतलब वो बच्चा किसी चीज में है
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
बस। क्योंकि ड्राई शीट हर किसी को कंफर्टेबल नहीं होगी, वो फिसलेगी या कुछ करेगी, तो इस वजह से वो सिर्फ बेड के लिए और मेरे लिए, ताकि मैं भी गीली ना हूँ उस वक्त, क्योंकि मैं बार बार चेंज नहीं कर सकती या मैं बाहर नहीं जा सकती, इस वजह से।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म, ठीक, अब समझ
समझ गए? तो मैं सोच रही हूँ दो ड्राई शीट रख लूँ, मीडियम या स्मॉल साइज जो भी मुझे उस वक्त अवेलेबल मिला, और दो गुदड़ी रख लूँ और पाँच छह नैपी रख लूँ, वही लंगोट।
एक एक मजदूर रख लूं उसे ढोने के लिए,
<laughs> ए, पाँच छह नैपी रख लूँ और डायपर तो मैं सोच रही हूँ आठ दस पंद्रह रख लूँ।
जितने मर्जी रखो,
<laughs> ढोने के लिए तो है ही।
बाकी जरूरत पड़ेगी तो हम तो हैं चक्कर मारने के लिए भाई, हमारे क्या ही है।
<laughs> तो बाकी आप बताना, और वो तो डॉक्टर बताएगी जो लिस्ट, उस हिसाब से मैं आपको बता ही दूंगी, ठीक है?
हम्म।
तो अब नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं आपको एक दो दिन बाद की वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि मैंने अपने लिए क्या-क्या लिस्ट बनाई है, कि मुझे क्या-क्या ज़रूरत है या फिर मुझे अपने बैग पैक के लिए क्या ज़रूरत है। ये तो बच्चे के लिए था सिर्फ, तो वो वाली भी ज़रूर देखना, वीडियो पूरी देखना, और ताकि मुझे भी सजेशन मिल जाए और आपको भी सजेशन मिल जाए। आप लोग ये भी गाइड कर देना कि हमने क्या कम और क्या ज़्यादा किया है।
मैं तो कई बार ये सोचता हूँ उस टाइम पे जैसे अपडेट देने के लिए मेरे को व्लॉग करना पड़ेगा तो कैसा लगेगा मेरे को व्लॉग करते टाइम।
हाँ <laughs> जैसा भी कर रहे हो।
<laughs> जैसे कई बार कमेंट में आएगा, ए ठीक से बोल रहे। <laughs>
<laughs> आप मुझसे ज्यादा अच्छे से बोल पाओगे, पता है। मैं तो थोड़ा मतलब मैं तो बिल्कुल वैसे रहती हूँ जैसे ये मेरी ऑडियंस नहीं, मेरी फ्रेंड, मेरे मेरे दोस्त हैं, मेरी बहनें हैं, ऐसा कुछ करके मैं बोलती हूँ।
देखते हैं।
लेकिन आप थोड़ा सा ये ठीक है मेरी सालियां हैं, ये थोड़ा नॉर्मल बिहेव करो, मजाक कम करो। <laughs>
चलो कोशिश करेंगे भाई।
हाँ नहीं तो इनके घर वालों को बुरा लग जाएगा <laughs> क्योंकि एक पूजा जी है, उनकी सास देखती है।
हाँ तो मैं मैं कौन सा कुछ गलत कह रहा हूँ?
नहीं कहीं साली समझ के, रीमा समझ के मज़ाक कर दो।
रीमा को तो पीट भी देता हूँ मैं।
करते हैं इस वीडियो को यहीं पे एंड। काफ़ी बड़ी, जब भी हम साथ में बैठते हैं तो ये कितने तेईस मिनट की वीडियो, भगवान, जब भी हम साथ में बैठते हैं इतनी ही देर की वीडियो बन जाती है।
तेईस मिनट देख के सबसे पहली बात क्या ही होगी, अभी हम कैसे एडिट करो इसको?
हाँ हाँ सही में यार, कैसे एडिट करूँ अब इसको मैं इतने बड़े पार्ट को, क्योंकि हर वर्ड ऐसा लगता है ना, नहीं यार ये तो होना चाहिए, ये तो होना चाहिए, इसमें मजाक है तो ये तो होना ही चाहिए, हर बार में ऐसे लगता है। तो चलो इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देती हूँ, ताकि आप नेक्स्ट वीडियो के लिए भी मतलब दिमाग आपका फ्रेश रहे, ये ना रहे कि पका दिया। <laughs> तो ठीक है, bye, thank you so much for watching.